नमस्कार दोस्तों, GkArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। UP TGT 2022 इतिहास प्रैक्टिस सेट 146 में परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं इसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इसे पिछला प्रैक्टिस सेट 145 तक वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है जिसका नाम है UP TGT इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से आप पिछले 145 प्रैक्टिस सेट देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। पहला क्वेश्चन है इसमें, पर्सी ब्राउन ने किसके बारे में लिखा? पर्सी ब्राउन ने किसके बारे में लिखा? व्यापार के, सेना के, संगीत के या स्थापत्य कला के? तो पर्सी ब्राउन ने किसके बारे में लिखा था? तो पर्सी ब्राउन ने लिखा है स्थापत्य कला के बारे में। डी इसमें सही होगा, स्थापत्य कला के बारे में। क्वेश्चन नंबर दो है, अलाउद्दीन खिलजी का पहला मुसलमान शासक जिसने, अलाउद्दीन खिलजी पहला मुसलमान शासक था जिसने क्या किया? राजपूतों से युद्ध किया, दक्षिण को जीता, या सूफीवाद को प्रोत्साहन दिया, या जजिया लागू किया। तो अलाउद्दीन खिलजी पहला मुसलमान शासक था जिसने क्या किया था? दक्षिण को जीता था। तो अलाउद्दीन के समय जो है मलिक काफूर के नेतृत्व में मदुरा तक जो है सैन्य अभियान दिल्ली के किसी सुल्तान द्वारा किया गया दक्षिण का पहला अभियान था। तो दक्षिण को जीता था, इसमें राइट आंसर बी सही होगा। क्वेश्चन नंबर तीन है, आब वाब क्या थे? आब वाब क्या थे? तो आब वाब क्या थे? एक उपकर था, या पुरस्कार था, या स्मारक था, या घोषणा। तो आब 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 वाब क्या थे? तो एक प्रकार के ये उपकर थे। तो इस्लाम में जो समस्त करों के अतिरिक्त एक अतिरिक्त कर जो लिया जाता था या अन्य कर, उसी को आब वाब कहा जाता था। तो ये एक प्रकार का आब वाब क्या था? एक उपकर था, या ऐसे भी ऑप्शन दे सकता है, एक अतिरिक्त कर भी इसको कह सकते हैं।
क्वेश्चन नंबर चार है, अल बरूनी ने क्या किया? अल बरूनी ने क्या किया? भारत में इस्लाम का प्रचार किया, या भारत और भारतीयों, भारतवासियों का वर्णन किया, या दक्षिण में सूफीवाद को प्रोत्साहन दिया, या बलबन के समय राज्यपाल का काम किया। तो अल बरूनी ने जो है क्या किया था? तो अल बरूनी ने जो है भारत और भारतवासियों का वर्णन किया है या वर्णन दिया है। तो अल बरूनी महमूद गजनवी के समय भारत आया था और यह जो है अरबी भाषा का विद्वान था और अरबी भाषा में ही अपनी एक पुस्तक लिखा था जिसका नाम था तहकीक हिंद। तहकीक हिंद में ही जो है भारत और जो भारत की परंपरा थी या रीति रिवाज जो संस्कृति थी, रहन सहन, उसके बारे में विशेष रूप से वर्णन किया है अल बरूनी ने। क्वेश्चन नंबर पाँच है, इल्तुतमिश, बलबन और अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया था? दक्षिण पर आक्रमण किया, राजपूत राजकुमारियों से विवाह किया, या खलीफा को चुनौती दी, या मंगोलों का सामना किया। तो इल्तुतमिश, बलबन और, और अलाउद्दीन खिलजी तीन दिया है इसमें। तीनों ने क्या किया था? इसमें आपका राइट आंसर डी सही होगा। तीनों का सामना जो किससे हुआ था? मंगोलों से, यानी मंगोलों का सामना किया था। या इन तीनों सुल्तानों के शासनकाल के दौरान जो है मंगोल आक्रमण का भय सदैव बना रहा इनके सीमा पर। क्वेश्चन नंबर छह है, मिनहाज उस सिराज किन शासकों का समकालीन था? मिनहाज उस सिराज जो है किन शासकों का समकालीन था? दासवंशी शासकों का, तुगलक वंशी शासकों का, लोदी वंशी शासकों का, या इनमें से किसी का नहीं? तो मिनहाज उस सिराज किन शासकों का समकालीन था? तो ये था दासवंशीय शासकों का। दासवंशीय या इसी को गुलाम वंश कहा जाता है। तो सल्तनत काल का ये प्रमुख इतिहासकार था, इसका नाम था मिनहाज सिराज। और ये जो है खासकर इल्तुतमिश और बलबन के समकालीन था और इसकी एक ग्रंथ की रचना भी किया था, इसका नाम था तबकाते नासरी। ये इसकी प्रसिद्ध ग्रंथ थी। क्वेश्चन नंबर सात है, शाहजहां की मोती मस्जिद कहाँ है? दिल्ली, लाहौर, ये आगरा है, आगरा या फतेहपुर सीकरी। तो शाहजहां की मोती मस्जिद कहाँ पर थी? तो ये थी कहाँ पर? आगरा में। इसका राइट आंसर सी होगा, आगरा। तो शाहजहां ने मोती मस्जिद का निर्माण कहाँ पर कराया था? आगरा के किले में करवाया था।
क्वेश्चन नंबर आठ है, सल्तनत काल में, तो सल्तनत काल में क्या हुआ था? बाह्य व्यापार की उन्नति हुई, या हिंदू भी मुसलमान संतों का आदर करते थे, या उर्दू का विकास हुआ, या उपरोक्त में से सभी कथन सही है। तो सल्तनत काल में क्या हुआ था? तो इसमें आपका राइट आंसर डी होगा, उपरोक्त कथन सही है। बाह्य व्यापार में उन्नति हुई थी, सही है। हिंदू भी मुसलमान संतों का आदर करते थे, ये भी सही है। उर्दू का विकास होता, तीनों सही है इसमें, यानी सल्तनत काल में उपरोक्त कथन सभी सही है। डी आंसर होगा इसका। क्वेश्चन नंबर नौ है, अमीर खुसरो किनका समकालीन था? अमीर खुसरो जो है किनका समकालीन था? अलाउद्दीन खिलजी, सिकंदर लोदी, बाबर या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अमीर खुसरो जो है अलाउद्दीन खिलजी के समकालीन था। तो अमीर खुसरो ने जो है बलबन से लेकर गयासुद्दीन तुगलक तक सात सुल्तानों का ये शासनकाल देखा था और अलाउद्दीन ने उसे तूतिए हिंद की उपाधि दिया था, या भारत का तोता भी इसको कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर दस है, सासाराम कहाँ है? यूपी में, बिहार में, बंगाल में या दिल्ली में? तो सासाराम कहाँ पर है? बिहार में है। तो बिहार में जो है सासाराम स्थान का नाम है और यहाँ पर शेर शाह का मकबरा के कारण ये प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, दीन इलाही का क्या उद्देश्य था? दीन इलाही का क्या उद्देश्य था? सामाजिक असमानता हटाना, महिलाओं के अधिकार की रक्षा करना, या हिंदुओं के हितों का संरक्षण करना, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दीन इलाही का उद्देश्य क्या था? तो इसका मुख्य उद्देश्य ये था सामाजिक असमानता हटाना। ये सही होगा, सामाजिक असमानता हटाना। क्वेश्चन नंबर बारह है, विजयनगर राज्य में नायक कौन थे? विजयनगर राज्य में नायक कौन थे? पुलिस अधिकारी थे, या सैनिक अधिकारी थे, या राजस्व अधिकारी थे, या गुप्तचर थे? तो विजयनगर राज्य में नायक कौन थे? तो विजयनगर राज्य में नायक जो है एक प्रकार के राजस्व अधिकारी थे, राजस्व अधिकारी। देखिए विजयनगर राज्य में जो है राजा जो होता था, जागीरदारों को जो दी गई निश्चित भूमि थी, ये स्वामी होते थे एक प्रकार से नायक, और राजा को ये प्रतिवर्ष एक निश्चित धनराशि देते थे, तो इसीलिए इसको जो है राजस्व अधिकारी के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, शिवाजी के बारे में एक गलत कथन बताइए। तो इन चारों ऑप्शन में से कौन सा गलत कथन है? दिया है, उन्होंने मुसलमानों को अपने प्रशासन में नियुक्त किया, औरंगजेब ने उन्हें एक पदवी दी, उनकी एक नौसेना थी, उपरोक्त में से कोई कथन गलत नहीं है। इसमें कौन सा आंसर होगा? इसका आंसर डी हो जाएगा, कोई कथन गलत नहीं है, सभी कथन इसमें सही है।
क्वेश्चन नंबर चौदह है, अंग्रेजों को मुंबई कैसे मिला था? पुर्तगालियों को हराकर, विवाह के दहेज के रूप में, या मुगल सम्राट से संधि करके, या मराठों से उपहार के रूप में। तो अंग्रेजों को मुंबई कैसे मिला था? तो अंग्रेजों को मुंबई मिला था कैसे? विवाह के दहेज के रूप में। कैसे मिला था? विवाह के दहेज के रूप में। तो कैथरीन बैग्राजा इसका नाम था कि विवाह हुआ था पुर्तगालियों ने, विवाह पर पुर्तगालियों ने मुंबई के द्वीप दहेज में अंग्रेजों को दिया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, फर्रुखसियर के फरमान से किसने सहूलियत पाई? फर्रुखसियर के फरमान से किसने सहूलियत पाई? दिया है इसमें मुगल भूमि बंदोबस्त में, दिल्ली में मराठा शासन में, बंगाल में अंग्रेजी व्यापार में, या दक्षिण में फ्रांसीसी प्रभाव की स्थापना में। तो फर्रुखसियर के फरमान से किसने सहूलियत पाई थी? ये पाया था बंगाल में अंग्रेजी व्यापार में। इसका राइट आंसर सी हो जाएगा, बंगाल में अंग्रेजी व्यापार में। क्वेश्चन नंबर सोलह है, सालबाई की संधि से किसकी समाप्ति हुई? सालबाई की संधि से किसकी समाप्ति हुई? दिया है द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, या पिंडारी युद्ध, या प्रथम वर्मा युद्ध की। तो सालबाई की संधि से किसकी समाप्ति हुई? तो ये समाप्ति हुआ था प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध। तो सालबाई की संधि अगर पूछता है तो सत्रह सौ बयासी में सालबाई की संधि हुई थी। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, बक्सर के युद्ध सत्रह सौ चौसठ में कौन-कौन मित्र थे? निजाम मैसूर का शासक और अवध का नवाब, पेशवा निजाम और मुगल सम्राट, अवध का नवाब मुगल सम्राट, बंगाल का नवाब, निजाम बंगाल का नवाब और अवध का नवाब। इसमें आपका राइट आंसर सी वाला सही है, अवध का नवाब, मुगल सम्राट और बंगाल का नवाब, तीनों जो है बक्सर के युद्ध में मित्र थे या अंग्रेजों के खिलाफ तीनों ने मिलकर लड़ा था या संघ बनाया था। क्वेश्चन नंबर अठारह है, दीवानी से अंग्रेजों को किसका अधिकार प्राप्त हुआ? सेना गठन करने का, राजस्व वसूलने का, या संधियां करने का, या निःशुल्क व्यापार करने का। तो दीवानी से अंग्रेजों को किसका अधिकार प्राप्त हुआ था? तो दीवानी से अधिकार, अंग्रेजों को किसका अधिकार प्राप्त, वह प्राप्त हुआ था राजस्व वसूलने का। बीस में सही होगा राजस्व वसूलने का। क्वेश्चन नंबर उन्नीस से क्लाइव ने कौन सा युद्ध जीता था? क्लाइव ने कौन सा युद्ध जीता था? प्रथम कर्नाटक युद्ध, प्लासी का युद्ध, बक्सर का युद्ध या यह सभी। तो इसमें आपका राइट आंसर बी सही होगा, प्लासी का युद्ध जो सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था।
क्लाइव ने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को हराया था इसमें। क्वेश्चन नंबर बीस है, वेलेजली के बारे में एक गलत कथन बताइए। तो इसमें कौन सा गलत कथन है? उसने बेसिन की संधि की, उसने मैसूर पर विजय प्राप्त की, उसने फ्रांसीसी चुनौती का सामना किया, कोई भी कथन गलत नहीं है। तो इसमें आपका राइट आंसर डी हो जाएगा, इसमें कोई भी कथन गलत नहीं, सब सही है। क्वेश्चन नंबर 21 है, सहायक संधियों के द्वारा अंग्रेजों ने भारतीय नरेशों की किस चीज को नियंत्रित किया? तो सहायक संधियों के माध्यम से जो है अंग्रेजों ने भारतीय नरेशों की किस चीज को नियंत्रित किया था? दिया है उनकी सेना को, उनके राजस्व प्रशासन को, या उनके विदेशी राष्ट्रों से संबंध, या इन सभी चीजों का। इसमें आपका राइट आंसर डी हो जाएगा, इन सभी चीजों का जो है अंग्रेजों ने नियंत्रित किया था। क्वेश्चन नंबर 22 है, किस चार्टर अधिनियम के फलस्वरूप इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना व्यापारिक एकाधिकार खोया? तो व्यापारिक अधिकार खोया सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर अधिनियम, 1813 का चार्टर अधिनियम, 1833 का चार्टर अधिनियम या 1853 का चार्टर अधिनियम। इसमें आपका राइट आंसर बी हो जाएगा, 1813 का चार्टर अधिनियम के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 23 है, टीपू सुल्तान ने क्या किया था? ये पेरिस है, पेरिस में राजदूत भेजा या निजाम तथा मराठों से सहायता प्राप्त की, या अंग्रेजों को अपने राज्य में कोई भाग नहीं दिया, या एक हत्यारे के रूप में मारा गया। तो टीपू सुल्तान ने क्या किया था? तो पेरिस में राजदूत भेजा था। ये सही होगा इसमें राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 24 है, मैकलम, मुनरो, मेटकाल्फ तथा एल्फिंस्टन क्या थे? प्रसिद्ध प्राच्य विद्या विरासत, या प्रसिद्ध प्रशासक, या प्रसिद्ध शिक्षाविद, या प्रसिद्ध सेनापति। इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, प्रसिद्ध प्रशासक थे। क्या थे? प्रसिद्ध प्रशासक। क्वेश्चन नंबर 25 है और अंतिम क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन अंग्रेजों की सहायक संधि में मित्र थे? कौन जो है अंग्रेजों की सहायक संधि में मित्र थे? हैदर अली, रणजीत सिंह, मीर कासिम या इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, इसमें मीर कासिम। तो मीर कासिम जो है अंग्रेजों की सहायक संधि में मित्र था। ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।